जैसरी राम साथियों, मैं पवन मलिक, आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पे, आज हम आपको लेके आएं यमना एक्सप्रेस वे अथर्टी के सेक्टर 20 और पॉकिट C में, जैसा कि आप जानते हैं कि सेक्टर 20 में आपको अलग-अलग साइस देखने के लिए अलग-अलग पॉकिटों में, जैसे C, D और E पॉकिट में आपको 1000 मीटर के प्लॉट देखने क्लिए मिलेंगे, यह 1000 मीटर का प्लॉट है, C ब्लॉक में, जिसमें हमारा कंस्टेक्शन का काम स्टार्ट हुआ है, अभी पूजा चल रही है, पूजा के बाद जैसे काम आगे बढ़ेगा, जैसे बिल्डिंग बढ़ेगी, आपको हम इसकी वीडियो सेयर करते रहेंगे, और दिखाते रहेंगे, किस तरीके से हम इसमें काम कर रहे हैं, बाकि मैं काफी वीडियो में आपको बता चुका हूँ, कि हमारी यहां पे साट के आसपा साइट चल रही है, जिन हम अपनी तरफ से 100% देते हैं, और अच्छा काम करते हैं, जो हमने कमेंटमेंट किया, जिस तरीके से एग्रिमेंट हुआ है, जो जो बाते उसमें लिखी गई हैं, जो कराना चाहते हैं, वो अपने घर में, उस तरीके से हम कंश्टेक्शन यहां पे करते हैं, इसलिए हमार ही काम है, सेक्टर पीस की, O-Pocket हो गई, M-Pocket हो गई, G-Pocket हो गई, तो आपको हमारे ही काम देखने के लिए मिलेंगे, उसका यही रीजन है, कि लोग हम पे विश्वास करते हैं, हमारे काम को देख के, और काम भी हमारा उसी तरीके से हैं, जो कमेंटमेंट करते हैं, जिस त कि अच्टेक्शन हो, मैक्सिमम का स्टेक्शन हो, पैनल्टी से बचने के लिए, जल्दी आपको यमना एक्सप्रेश में अथरुटी के तरफ से पैनल्टी जो है, वो यहां प्लॉटो पर देखने के लिए मिलेगी, जिनका भी टाइम कंप्लीट होता है, उन पर आपको पै क्योंकि यहां पर आप देखेंगे यमना अथर्टी के सेक्टर 18 सेक्टर 20 में काफी कंश्टेक्शन बने हुए मगर 70 से 80 परसेंट प्लोटों के अभी तक कंप्लीशन सेटिविकेट नहीं है उसके अलग-अलग कारण है कि कुछ कमिया किस तरीके से कमिया छोड़ी गई है काम फिर लंबे टाइम तक खिषता चला जाता है और वो कंप्लीट नहीं हो पाता है तो आप उन्हीं बिल्डर को काम करने के लिए दें जो अच्छे तरीके से काम करते हैं ऐसा नहीं है यहां पर काफी ऐसे बिल्डर है जो बहुत अच्छा काम कर रहें अच्छे टाइम प तूइस तरीके से काम बीच में रह गया है अधूरे रहे गया किस तरीके से कम्प्लीट कराएं तो इन सब चीजों को आप देखने के बाद ही अप सोच समझ के आप पता करें ग्राउंड पे पहले देखें कि किसने कितने घर बनाएं कितनों के कंपलीशन के अश्रेट रुड तो यही जानकारी आज की वीडियो में देनी थी जैसे जैसे इस प्लॉट पे काम आगे बढ़ेगा तो हम आपको वीडियो शेयर करते रहेंगे बाकी आपका सेक्टर 18 सेक्टर 20 में 300 मीटर 500 मीटर 1000 2000 4000 कोई भी आगर रेइस्टर प्लॉट है और आप का स्टेक्शन कराना चाह एडरस रहेगा 35 ग्राउंड फ्लोर एस एंजी प्लाजा अंसल गोल्फ लिंग वन नियर नॉलिज पारक टू मेट्रो स्टेशन और पास ही में यमना एक्सप्रेस वे अथोर्टी का दफ्तर भी है तो आप हमारे ओफिस भी आ सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं तो आज की ये वीडियो में इतना है वीडियो अच्छी लगी हो वी डियो को लाइक करें उन लोगों के पास दौरे Ε च्पारने